वा दमपती है अनुदीप और मिनुशा अनुदीप और मिनुशा ने अभी पिछले मेने नवंबर में ही शादी की हैं शादी के बाद बहुत से वा गुमने फिरने जाते हैं लेकिन इन दोनों ने कुछ अलग किया ये दोनों हमेशा देखते थे कि लोग अपने घर से बहार गुमने तो जाते हैं लेकिन जहां जाते हैं वहीं धेर सारा कुड़ा कचरा छोड़कर आ जाते हैं करणा टका के सोमेश्वर बीच पर भी यही स्थिती थी अनुदीप और मिनुशा ने ताई किया कि वो सोमेश्वर बीच पर लोग जो कचरा छोड़कर गए हैं उससे साप करेंगे दोनों पति-पत्नी ने शादी के बाद अपना पहला संकल्प यही लिया दोनों ने मिलकर समंदर तड़का काफी कचरा साप कर डाला अनुदीप ने अपने इस संकल्प के बारे में सोशल मीडिया पर भी शेयर किया फिर क्या था उनकी इतनी सांदार सोच से प्रभावित होकर धेल सारे युवा उनके साथ आकर जुड़ गए आप जानकर हैरान रह जाएंगे इन लोगों ने मिलकर सोमेश्वर बीच से आठ सो किलो से जाधा कचरा साप किया है साथियों इन प्रयासों के बीच हमें ये भी सोचना है कि ये कचरा इन बीचीज पर इन पहड़ों पर पहुंचता कैसे है आखिर हम में से ही कोई लोग ये कचरा वहाँ छोड़ कर आते हैं हमें प्रदीप और अनुदीप मिनुसा की तरह सफाई अभ्यान चलाना चाहिए लेकिन उससे भी पहले हमें ये संकल भी लेना चाहिए कि हम कचरा फ्यलाएंगे ही नहीं आखिर स्वच्च भारत अभ्यान का भी तो पहला संकल्प यही है हाँ दमपती है अनुदीप और मिनुशा अनुदीप और मिनुशा ने अभी पिछले मेंने नवंबर में ही शादी की है शादी के बाद बहुत से विवा घुमने फिलने जाते हैं लेकिन इन दोनों ने कुछ अलग किया ये दोनों हमेशा देखते थे कि लोग अपने घर से बाहर घुमने तो जाते हैं लेकिन जहां जाते हैं वहीं धेर सारा कूड़ा खचरा छोड़कर आ जाते हैं करणा टका के सोमेश्वर बीच पर भी यही स्थिती थी अनुदीप और मिनुशा ने ताई किया कि वो सोमेश्वर बीच पर लोग जो कच्रा छोड़कर गए हैं उससे साप करेंगे दोनों पती-पत्नी ने शादी के बाद अपना पहला संकल्प यही लिया दोनों ने मिलकर समंदर तड़का काफी कच्रा साप कर डाला अनुदीप ने अपने इस संकल्प के बारे में सोशल मीडिया पर भी शेयर किया फिर क्या था उनकी इतनी सांदार सोच से प्रभावित हो कर धेल सारे युवा उनके साथ आकर जुड़ गए हैं आप जानकर हरान रह जाएंगे इन लोगों ने मिलकर सोमेश्वर बीच से आठ सो किलो से जाधा कच्रा साप किया है साथियों इन प्रयासों के बीश हमें ये भी सोचना है कि ये कच्रा इन बीचीच पर इन पहड़ों पर पहुंचता कैसे है आखिर हम में से ही कोई लोग ये कच्रा वहाँ छोड़ कर आते हैं हमें प्रदीप और अनुदीप मिनुसा की तरह सफाई अभ्यान चलाना चाहिए लेकिन उससे भी पहले हमें ये संकल भी लेना चाहिए कि हम कच्रा फ्यलाएंगे ही नहीं आखिर स्वच्च भारत अभ्यान का भी तो पहला संकल यही है हाँ